यूनाइटिड एरलाइन्स फ्लाइट 811 सैन फ्रांसिस्को से होनोलूलू जा रही एक सामान ने उडान थी यात्री अपनी सीटों पर आराम से बैठे हुए थे फ्लाइट अटेंडेंट विमान के खाने और जल्पान की व्यवस्था कर रहे थे लेकिन कैसे एक सामान ने उडान एक दुखत हाथसे में बदल गई उडान के कुछी मिनट बाद विमान में हुए एक तेज धमाके से आस्मान गूंज उठा अपने पैरों के नीचे खुला आस्मान देख यात्रीयों के साथ साथ कैबिन क्रू की भी जान निकल गई सबकी आँखों के सामने एक एक कर नौ पैसेंजर विमान से बाहर खींचे चले गए तेजी से बेकाबू होते विमान को कंट्रोल करने के लिए पाइलेट जी जान से कोशिश कर रहे थे क्या विमान पर कोई आतंकी हमला या बॉंब लास्ट हुआ था क्या पाइलेट इस विमान को सही सलामत उतार पाए अमेरिकी इतिहास के इस सबसे अजीब और खतरनाक हाथ्चे के बारे में जानने के लिए बने रही हमारे साथ 24 फरवरी 1989 हवाई का होनोलूलू इंटरनेशनल एरपोर्ट राद के लगभग 12 बचकर 40 मिनट पर युनाइटेड एरलाइन्स की फ्लाइट 811 ऑस्ट्रेलिया से सिड्नी शहर जाने की तैयारी कर रही थी अपनी फ्लाइट के दौरान इस फ्लाइट को रास्ते में न्यूजिलैंड के आउकलेंड शहर में रुकना था बोईंग 747-122 का ये विमान 3 नवंबर 1970 को युनाइटेड एरलाइन्स को दिया गया था अपनी 18 साल की सर्विस में इस विमान ने अब तक कुल मिला कर 58,814 हवाई घंटों की आतरा पूरी की थी और इससे पहले ये विमान किसी भी तरहां की हवाई दुर घटना का शिकार नहीं हुआ था अपनी इस उडान से कुछ देर पहले ही ये विमान लॉस एंजलिस से उड़कर होनोलू आया था अपनी उस उडान के दोरान प्लेन में किसी भी तरहां की कोई खराबी नहीं थी और होनलूलू एरपोर्ट से अगली उडान के लिए इस प्लेन में नए पाइलेट और कैबिन क्रू को नियुक्त किया गया था यहां से विमान की जिम्मेदारी 69 वर्षिय कप्तान डेविड क्रॉनिन को दी गई थी डेविड क्रॉनिन एक बहुत ही अनुभवी पाइलेट थे जिन्होंने अब तक 28,000 घंटों की फ्लाइट पूरी की थी इस तरह के बोईंग 747 विमान को उड़ाने के लिए भी कप्तान के पास 16,000 घंटों का खास अनुभव था उस दिन फ्लाइट में कप्तान के साथ 48 वर्षिय को पाइलेट ग्रेगरी एलन स्लेडर और 46 वर्षिय फ्लाइट इंजिनियर रॉनल्ड थॉमस भी सवार थे इस उड़ान के लिए फ्लाइट में 15 क्रू मेंबर्स भी सवार थे कुल मिलाकर उस दिन फ्लाइट में 18 क्रू मेंबर्स के साथ 337 पैसेंजर सवार थे अपने निर्धारित वक्त से लगभग 3 मिनट लेट सुभा के लगभग 1 बच कर 30 मिनट पर फ्लाइट 811 ने बोर्डिंग गेट से एग्जिट प्रॉसस को शुरू किया एरपोर्ट अथॉरिटी के अनुसार ये देरी विमान के एग्जिट डोर 5L में लगी हुई एमर्जनसी स्लाइट को लॉग करने के कारण हुई इसके साथ साथ प्लेन में कुछ नए पैसेंजर्स के सवार होने के कारण भी बोर्डिंग प्रॉसस में कुछ देरी हुई पैसेंजर कैबिन और कारगो एरिया के सभी डोर्स के अच्छे तरह बंद होने के बाद जब सभी डोर वार्निंग स्लाइट बंध हो गई तो एक एक कर पाइलेट्स ने सभी चारों इंजन को स्टार्ट किया रोल अफ प्रॉसेस को पूरा कर टैक्सी वे से होते हुए प्लेन धीरे धीरे रनवे पर पहुंचता है रनवे एक आर पर पहुंचने के बाद सुभा के एक बच कर बावन मिनट पर फ्लाइट 811 होनलूलू इंटरनेशनल एरपोर्ट से टेक ओफ करती है टेक ओफ के लिए उस दिन कप्तान फ्लाइट को कंट्रोल कर रहे थे और फिर्स्ट ऑफिसर सभी कंट्रोल पैनल्स और सिस्टम को मॉनिटर कर रहे थे टेक ओफ करने के कुछ दिर बाद ही अपने नॉर्मल प्रोसेस के अनुसार क्लाइबिंग थ्रस्ट पावर को कंट्रोल करने के लिए प्लेन के ऑक्सिलरी पावर यूनिट को बंद कर दिया गया औक्सिलरी पावर यूनिट जिसे शौट में APU भी कहा जाता है आमतोर पर प्लेन के इलेक्ट्रिक सिस्टम्स को पावर सप्लाई करता है फ्लाइट क्रू के अनुसार ठेक ओफ और क्लाइम के दोरान फ्लाइट में सब कुछ नॉर्मल तरीके से चल रहा था और कॉक्पिट में किसी भी तरहां की कोई गड़बडी या वार्निंग लाइट्स दिखाई नहीं दे रही थी हाला कि प्लेन में लगे वैदर रेडार सिस्टम पर पाईलेट को हलके फुलके थंडर स्टॉम की जानकारी मिल रही थी जो इस फ्लाइंग रूट पर सामान्य बाद थी लेकिन फिर भी जैसा हर पाईलेट आम तोर पर करता है पाईलेट किसी भी तरहां के खत्रे से बचने के लिए प्लेन का रास्ता बदल कर थंडर स्टॉम के बाहर लेकर जाते हैं लेकिन फिर भी आसपास मौसम खराब होने के कारण प्लेन में हलके फुलके टर्बुलेंस के जटके महसूस हो रहे थे जिसके कारण कप्तान ने सभी पैसेंजर्स को सीट बेल्ट लगाए रखने के निर्देश दिये थे और टेक आफ के लगभग 17 मिनट बाद जब प्लेन 22,000 और 23,000 फीट के बीच उड़ान भर रहा था तब ही अचानक एक धमाके की आवाद सुनाई देती है और एक बड़े जटके के साथ प्लेन तेजी से हिलने लगता है असल में ये प्लेन के सामने के हिस्से में लगे कारगो डोर के तूटने का धमाका था कारगो डोर इतनी तेजी के साथ तूटा कि अपने साथ साथ उसने पैसेंजर कैबिन के बहुत बड़े हिस्से को ही उखाड फेका जिसके कारण पैसेंजर कैबिन क्रू के दाएं हिस्से में एक बहुत बड़ा छेत हो गया 23,000 फीट की उचाई पर हवा के तेज दबाव के कारण रो नंबर G और H के बीच की लगभग 10 सीटें उखड कर प्लेन से बाहर जा गिरी और इसके साथ साथ उन सीटों पर बैठे 9 पैसेंजर्स भी आसमान में ही खो गए अपनी आँखों के सामने ही अपने सहयात्रियों को मौत के मूँ में जाते हुए देख कर सभी पैसेंजर्स की जान हलक में आ गई नजाने मौत कब उन्हें भी अपने आगोश में ले ले ये सोच सभी पैसेंजर्स भगवान को याद करने लगे उस वक्त बिजनस क्लास में काम कर रही एक एर होस्टस मी सपलू ने बड़ी ही मुश्किल से एक सीट को पकड़ कर अपने आपको प्लेन से बाहर खींचे जाने से बचाया कैबिन में हुए उस छेत के कारण अचानक हुए डीकंप्रेशन के कारण एक दूसरी फ्लाइट अटेंटन्ट लॉरा ब्रैंटिगलर भी बड़ी मुश्किल से फ्लाइट डेक की सीडियों को पकड़ कर अपने आपको बचा पाई रात के अंधेरे में 23,000 फीट की उचाई पर उस वक्त प्लेन में सफर कर रहे सभी यात्रियों और क्रू मेंबर्स के लिए ये मंजर कितना भयानक होगा इसका शायद हम अंदाजा भी नहीं लगा सकते वहीं कॉक्पिट में अपने होश समालते हुए पाईलेट ने अपने ऑक्सिजन मास्क लगा लिए ताकि वो अक्सिजन मास्क के सहारे सांस लेकर प्लेन को कंट्रोल कर सकें लेकिन उस धमाके के कारण प्लेन में लगे हुए अमर्जंसी अक्सिजन योनिट का एक बहुत बड़ा हिस्सा ही तूट कर प्लेन से अलग हो गया था जिसके कारण अब पाइलेट को ऑक्सिजन मास्क से भी कोई मदद नहीं मिल रही थी ये सब देखते हुए पाइलेट तुरंथ ही बड़ी तेजी के साथ प्लेइन की हाइट को कम करते हुए उसे नीचे लाने लगे ताकि कम उचाई पर बिना उक्सिजन मास्के भी सांस ली जा सके इसके साथ उन्होंने प्लेइन को तेजी से 180 डिगरी के एंगल पर मोड़ कर तुरंथ ही वापस होनोलू एयरपोर्ट की तरफ मोड़ दिया पाइलेट को लगा कि हो ना हो प्लेइन में बॉम ब्लास्ट ही हुआ है क्योंकि कुछ दिनों पहले पैन एम की फ्लाइट 103 में भी स्कॉटलेंड के उपर से उडान भरते हुए बॉम ब्लास्ट हुआ था ये सोचकर पाइलेट की जान भी हलक में आ गई और उन्हें लगा कि अब उनका बचना नामुम्किन है लेकिन बड़ी ही बहादुरी के साथ दोनों पाइलेट अभी भी पूरी जी जान के साथ प्लेन और उसमें बैठे हुए सभी लोगों की जान बचाने के लिए हिम्मत से प्लेन को कंट्रोल कर रहे थे ऐसी हालत में किसी भी इंसान का हिम्मत हार जाना मुम्किन है लेकिन ये पाइलेट की बहादुरी और ट्रेनिंग का ही नतीजा था कि मौत को सामने देख कर भी वो अपने फर्स को निभा रहे थे मुझसे काफी लोग पूछते हैं कि अपने वीडियो बनाने के लिए मैं किस तरहां के माइक्रोफोन या कैमरे का इस्तिमाल करता हूँ वॉइस रिकॉर्डिंग करने के लिए मैं बिग पास्पोर्ट का यूएस भी माइक्रोफोन यूज़ करता हूँ जो हमारे आज के वीडियो के स्पॉनसर भी है बिग पास्पोर्ट माइक के नॉइस कैंसलेशन फंक्शन के कारण ही अपने हर वीडियो के लिए मैं परफेक्ट HD वोईस आसानी से रिकॉर्ड कर लेता हूँ इसके अलावा अपनी टीम से ऑनलाइन बात करने के लिए भी मैं बिग पास्पोर्ट के USB हेडफोन्स और वेबकैम का इस्तिमाल करता हूँ तो अगर आप भी प्रोफेशनल वीडियो बनाना चाहते हैं या ऑनलाइन मीटिंग्स करना चाहते हैं तो बिग पास्पोर्ट के प्रोड़क्ट सभी मेजर e-commerce टोर जैसे Amazon, Flipkart और Snapdeal पर बहुत ही किफायती प्राइस पर आसानी से उपलब्ध हैं सभी प्रोड़क्ट के लिंक और स्पेशल कूपन कोड नीचे description में भी दिये गए हैं जिसका इस्तिमाल करके आप extra discount भी पा सकते हैं तो आईए इसी के साथ वापस आते हैं अपनी case study पर पाइलेट ने तुरंथी ATC टावर को contact कर उन्हें प्लेन में हुए bomb धमाके की जानकारी दी और मेडे का announcement कर दिया आम तोर पर पाइलेट उसी हालत में मेडे की announcement करता है जब प्लेन किसी बहुत बड़ी दुरगटना का शिकार होता है और उसका बचना काफी मुश्किल होता है प्लेन में आई इस emergency को जानते ही ATC तुरंथी पाइलेट को Honolulu Airport पर emergency landing की permission दे देता है ATC जब पाइलेट से प्लेन की मौजूदा हाइट के बारे में पूछता है तो पाइलेट कहते हैं कि उन्हें कुछ समझ नहीं आ रहा है और प्लेन तेजी से नीचे जा रहा है शायद प्लेन का engine number 3 फेल हो चुका है असल में कारगो डोर में हुए 30 धमाके की वज़े से प्लेन के कुछ टुकड़े engine number 3 और 4 में जाकर टकरा गए थे जिसके कारण engine को बहुत बड़ा नुकसान हुआ था और वो बड़ी मुश्किल से प्लेन को पावर दे पा रहे थे अब एक एक कर कॉक्पिट में भी बहुत सारे वार्निंग अलाम बज़ने लगे थे जिसने पाईलिट की परिशानी को और बढ़ा दिया था कप्तान तुरंथ ही इन सभी वार्निंग अलाम को बंद कर देते हैं ताकि वो अपना पूरा ध्यान किसी भी तरहा प्लेन को लैंड करने पे लगा सकें प्लेन अभी भी तीजी के साथ दाई तरफ जुक रहा था जिससे देखते हुए फर्स्ट आफिसर तुरंथ ही एटीसी को इसकी जानकारी देता है और प्लेन के रेडार बीकन ट्रांस्पॉंडर में 77-100 का एमर्जंसी ट्रांस्मीटर मैसेज रिकॉर्ड कर दिया इस मैसेज का मतलब आसपास उड़ रहे सभी एअरपलेन और एयरपोर्ट को ये बताना होता है कि पलेन में कोई बहुत बड़ी अमर्जंसी आई है इसलिए वो सब ध्यान रखें और प्लेन के आसपास फ्लाइंग एरिया को क्लियर रखें ताकि प्लेन एमरजंसी में भी लैंड कर सके कप्तान प्लेन के फ्यूल को डंप करना शुरू कर देते हैं ताकि प्लेन के वजन को कम किया जा सके और प्लेन को आसानी से लैंड करवाया जा सके बहुत ही सावधानी से दोनों पाइलेट धीरे धीरे प्लेन को होनोलूलू एरपोर्ट की तरफ ले जा रहे थे प्लेन के थोड़े से कंट्रोल में आने के बाद कप्तान फ्लाइट इंजीनियर रैंडल थॉमस को निर्देश देते हैं कि वो कैबिन क्रू को लैंडिंग के लिए तयार रहने को कहें फ्लाइट इंजीनियर रेंडल तुरंत ही इंटरकॉम की मदद से कैबिन क्रू को कॉल करते हैं लेकिन हवा की तेज आवास के कारण उन्हें कुछ भी सुनाई नहीं देता इसके बाद फ्लाइट इंजीनियर रेंडल खुद ही पैसेंजर कैबिन में जाकर कैबिन क्रू से बात करने का निर्णय लेते हैं लेकिन जैसे ही वो कॉक्पिट से बाहर आते हैं तो पैसेंजर कैबिन का नजारा देखते ही उनके होश उड़ जाते हैं पैसेंजर कैबिन का एक बहुत बड़ा हिस्सा ही गायब था और पूरे कैबिन में तेज हवाई चल रही थी फ्लाइट इंजिनियर रैंडल तुरंथ ही कॉक्पिट में वापस आकर कप्तान को इसकी जानकारी देते हैं उन्हें भी ऐसा लगता है कि इस तरहां का छेद किसी बॉम धमाके की वज़े से ही हो सकता है इसके तुरंथ बाद कप्तान A.T.C. को कॉल करके प्लेन में हुए बॉम ब्लास्ट और प्लेन में एक बड़े हिस्से के गायब होने की जानकारी देता है और उन्हें एरपोर्ट पर एमर्जंसी सर्विसिस को तैयार रखने के लिए कहता है अब इंजन नमबर 4 से आग की लप्टे निकलने लगती हैं जिसके बाद कप्तान उस इंजन को बंद कर देते हैं एटीसी कप्तान को 4000 फीट की उचाई पर उड़ते रहने की सलहा देते हैं जिसके बाद कप्तान उन्हें बताता है कि उनके दो इंजन्स फेल हो चुके हैं और वो अब बचे हुए बाकी दो इंजन्स के साहर ही उड़ रहे हैं बहुत ही सावधाने से स्पीड को कंट्रोल करते हुए पाइलिट अ प्लेन को होनलूलू एरपोर्ट के रनवे के पास ले आते हैं और लैंडिंग गेर ओपन कर देते हैं जैसे ही कप्तान लैंडिंग के लिए प्लेन की स्पीड को कंट्रोल करने के लिए फ्लैप का इस्तेमाल करने की कोशिश करते हैं तो उन्हें पता चलता है कि फ्लैप सही तरीके से काम नहीं कर रहे हैं और प्लेन की स्पीड अभी भी भी बहुत जादा है अब चूंकि फ्लैप्स सही तरीके से काम नहीं कर रहे थे इसलिए प्लेन अभी भी 200 नौट्स की स्पीड पर उड़ रहा था जो लैंडिंग के लिए बहुत खतरनाक स्पीड थी लेकिन ऐसे हालत में अब कप्तान के पास दूसरा कोई चारा नहीं था हवा में ब्लास्ट होने के लगभग 14 मिनट बाद प्लीन आखिरकार होनो लूलू एरपोर्ट के रनवे पर लैंड करता है तेजी से डोलते हुए प्लेन के टायर रनवे को टच करते हैं और प्लेन तेजी से रनवे पर तोड़ने लगता है इतनी तेजी स्पीड पर लैंड करने के कारण प्लेन कभी भी रनवे से बाहर जाकर क्रैश हो सकता था लेकिन अपनी सूजबूच से पाइलेट साखिरकार प्लेन को रनवे खत्म होने से पहले ही रोक लेते हैं पैसेंजर के साथ साथ पूरे कैबिन क्रू को अपनी किस्मत पर यकीन नहीं होता प्लेन के रुकते ही कैबिन क्रू तुरंथ ही सभी आत्रियों को प्लेन से बाहर निकालना शुरू कर देते हैं कैबिन क्रू की मुस्टैदी से सभी पैसेंजर्स और क्रू मेमबर्स सिर्फ 45 सेकिंड से भी कम समय में प्लेन से बाहर आ जाते हैं और अपने फरस को इतनी जिम्मदारी से निभाते हुए सभी क्रू मेमबर्स को इस हाथसे में गंभीर चोट आती है लेकिन फिर भी वो पैसेंजर्स की जान बचाने के लिए हर संभव कोशिश करते हैं दुर्भाग्य वश प्लेन से गिरे नौ यात्रियों का काफी घोजबीन के बाद भी कोई पता नहीं चलता और समुंदर की गहराईयों में ही वो हमेशा के लिए सोच आते हैं NTSB की फाइनल रिपोर्ट के अनुसार प्लेन के कार्गो डोर का अचानक से खुल जाना ही साथसे का कारण था प्लेन की इलेक्ट्रिक विंग में आई खराबी और कार्गो डोर के कुछ गलत डिजाइन के कारण ही ये दुखद हाथसा हुआ रिपोर्ट के अनुसार इलेक्ट्रिक वाइरिंग में हुए एक शॉर्ट सर्किट के कारण कारगो डोर का लॉकिंग लैट सिस्टम सही से लॉक नहीं हुआ और 23,000 फीट की उचाई पर हवा के तेज दबाव के कारण कारगो डोर एक जटके से तूट कर प्लेन से अलग हो गया कारगो डोर इतनी तेजी के साथ तूटा कि प्लेन के पैसेंजर कैबिन का एक बड़ा हिस्सा भी उसके साथ साथ प्लेन से तूट कर अलग हो गया ऐसा हाथसा दोबारा ना हो इसलिए अपनी जाच के बाद NTSB ने सभी बोईंग 747-100 सीरीज के विमानों के कार्गू डोर को बदलने का निर्देश दिया अपनी बहादुरी और फर्स के प्रती जिम्मेदारी के कारण 1989 में सभी क्रू मेंबर्स को सेक्रेटरी अवार्ट से सम्मानित किया गया अगर आपको हमारी मेहनत पसंद आ रही है तो कृपिया लाइक और सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके हमारा होसला बढ़ाएं आपके सहियोग के लिए हम सदैव आपके आभारी हैं धन्यवाद